बुद्ध ने संसार में तीन चीजें दुर्लभ बताई हैं। मनुष्य का जीवन पाना दुर्लभ है और मनुष्य का सत्य के धम्म को सुमरण करना दुर्लभ है और तीसरा संसार में बुद्ध होना दुर्लभ है। मैं बुद्ध के इन तीन दुर्लभ में से एक दुर्लभ बता रहा हूं कि मनुष्य का जीवन पाना दुर्लभ है। इसका अर्थ ये मत लगा लेना कि आप भी मनुष्य हैं तो आप भी इस संसार में दुर्लभ प्राणी हैं। कदापि ऐसा भ्रम मत रखना। अपने इस भ्रम की दीवारों को गिरा डालो, क्योंकि बुद्ध जिस मनुष्य की बात कर रहे उस मनुष्य को केवल मनुष्य नहीं कह रहे। उनके कहने का संकेत यह है कि इस मनुष्य शरीर में जब तक मनुष्य तत्व पैदा ना हो जाए, तुम्हारे भीतर पुरुषार्थ पैदा ना हो जाए, और वह मनुष्य केवल वो नहीं जो केवल संसार में जन्म लेने के बाद केवल जीवन यापन पे अपने जीविका को जीता है, बल्कि बुद्ध उस मनुष्य की बात करते जो मनुष्य इस जीवन रूपी में भोग आसक्तियों से रहित रहकर, अपनी इंद्रियाओं की आसक्तियों से रहित रहकर जो सात्विक सत्य के मार्ग पे चलता है और अपनी प्रज्ञा के तेज से निर्वाण को प्राप्त करता है, उस निर्वाण के मार्ग और निर्वाण के पथ को पाने वाला मनुष्य दुर्लभ है। ये शरीर दुर्लभ नहीं है, क्योंकि ये शरीर अगर जीवन यापन के लिए मात्र संसार में आया है तो ये दुर्लभ नहीं है। दुर्लभ तब आपका जीवन हो जाता है जब आप इस शरीर में आत्मिक बोध को पैदा कर देते हो, तब ऐसे मनुष्य संसार में दुर्लभ होते हैं। नमो बुद्धाय।